progressive overload कैसे करना है, इससे पहले और इससे ज़्यादा ज़रूरी हमें यह है कि progressive overload होता क्या है। तो ये जो वीडियो अब आप देखने वाले हो उसमें बहुत ज़्यादा एनिमेशन, एडिटिंग या स्किल की देखने के लिए नहीं मिलेगी, बट अगर Knowledge बेस्ड कंटेंट आपको देखना है तो उसमें आपको ये काफ़ी हेल्प करने वाली है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं progressive overload क्या है। Progressive overload for example, ये मैंने 10 किलो का डंबल लिया है, इसके मैं 12 रैप लगाता हूँ। एज एन मैंने स्टार्टिंग में इनिशियल स्टेज में मैंने लाइफ में पहली बार हमने जिम स्टार्ट करी है। तो अगर मैं 10 किलो के डंबल के 12 रैप लगा रहा हूँ तो आप progressive overload intensity wise भी काउंट कर सकते हैं, रैप वाइज भी काउंट कर सकते हैं, आप सेट वाइज भी काउंट कर सकते हैं, आप इसे training वाइज भी काउंट कर सकते हैं, आप ईयरली training वाइज भी काउंट कर सकते हैं। तो इसका सिनेरियो बहुत बड़ा है, आप इसमें टाइम ऐड कर सकते हैं या फिर टाइम मतलब आपका जो सेट के बीच में रेस्ट है वो उसमें आप फेरबदल कर सकते हैं। तो बहुत सारी चीजें हैं, तो सिंपल रखूंगा मैं ये वाला जो वीडियो है, बहुत ज्यादा टेक्निकलिटी में नहीं जाऊंगा ताकि आप लोगों को समझ आ जाए, मैं इसलिए सिंपल रखूंगा। तो <clears throat> set wise सबसे पहली बात हम सेट वाइज कैसे कर सकते हैं, नहीं सबसे पहली बात हम इंटेंसिटी वाइज कैसे कर सकते हैं, बेसिक से स्टार्ट करते हैं। अगर हम <clears throat> एक इनिशियल स्टेज पे हमने जिम वगैरह स्टार्ट करी है, हम बाइसेप्स कर्ल कर रहे हैं या बेंच प्रेस कर रहे हैं फॉर एग्जांपल 5 किलो की, इनिशियल स्टेज पे आपका शरीर रिस्पॉन्ड बहुत अच्छा करेगा, तो हम उसमें इंटेंसिटी वाइज हम वेट ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपकी अगर 20 किलो की बेंच है एंड हम नेक्स्ट वीक ही, मतलब इतना जल्दी हमारा शरीर रिस्पॉन्ड कर रहा होगा कि हम नेक्स्ट वीक उसमें 2.5 या 5 kg हम ऐड कर सकते हैं अगर हम उस चीज को ठीक से अप्लाई करते हैं तो। अब उसमें हम इंटेंसिटी वाइज, मैं ये वेट को इंटेंसिटी बोल रहा हूँ, एंड उसी जो आपने 20 kg इससे लास्ट वीक मारा है, मतलब अब जो सपोज आपने 5 किलो ऐड कर लिया, इससे लास्ट वीक आपने अगर 5 किलो मारा है, उसमें आप नेक्स्ट वीक कुछ अपने रैप ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल पहले 10 रैप आपने लिए थे, अब आप 12 रैप कर सकते हैं, ठीक है। या फिर आप कर सकते हैं सेट वाइज, आपने 10 रेप्स एंड 3 सेट करे हैं, तो अब आप तकरीबन 8 रैप और 4 सेट कर सकते हैं। तो ओवरऑल आपका कितना बैठ रहा है, 10 रैप 3 सेट 30 और 8 रैप 4 सेट 8 चौक 32, तो मतलब आपके 32 रैप हो रहे हैं। तो ओवरऑल में आपने दो या 4 सेट 4 रैप आपने ऐड करे हैं, वो आप देख लेना। मैं यहाँ पे मैथ करने नहीं बैठ रहा हूँ क्योंकि कुछ भी आर्टिकल लिखा हुआ नहीं है, ना मैं कहीं पढ़ के बोल रहा हूँ, जस्ट जो चल रहा है मैं उसी हिसाब से मैं बात करूंगा। तो <clears throat> ये है, इस तरह से आप कर सकते हो इंटेंसिटी या फिर अपनी progressive overload सेट में चेंज आप इस तरह से कर सकते हो, या तो आप अगले हफ्ते सेट बढ़ा दोगे या रैप बढ़ा दोगे या फिर आप इंटेंसिटी बढ़ा दोगे, या फिर हम कर सकते हैं आपने एक सेट के बाद 30 सेकंड का या 1 मिनट का आपने ब्रेक लिया पिछले हफ्ते, उसके बाद नेक्स्ट वीक आप कर सकते हो, आप अराउंड 45 सेकंड का ब्रेक ले सकते हो। गर्मी हो रही है, एक सेकंड, हाँ एक सेकंड बस, हाँ ठीक है। तो आप 45 सेकंड का ब्रेक ले सकते हो, ठीक है। एक सिनेरियो आपका ये हो गया है। एक सिनेरियो आप कर सकते हो, आपने एक रैप मारने में आपको कितना टाइम लग रहा है। फॉर एग्जांपल हमें 2 सेकंड लग रहे हैं एक रैप मारने में, 1 सेकंड ऊपर और 1 सेकंड नीचे। अगर आप स्पीड वर्क कर रहे हो तो अराउंड 1.5 के आसपास हम लेके चलते हैं, बट रफली मैं लेके चल रहा हूँ 1.5 से 2 सेकंड, सॉरी 2 से 2.5 सेकंड के आसपास, क्योंकि नए जब हमने अभी शुरू करा है तो हो सकता है हम टेक्निकलिटी में घुसने की बहुत ज़्यादा कोशिश करेंगे तो उसमें हो सकता है हमारा रैप का टाइम थोड़ा सा बढ़ा हुआ होगा, तो उसको हम और कम कर सकते हैं, मतलब 3 सेकंड में हम एक रैप मार सकते हैं। स्लो जाएंगे, कंट्रोल एंड स्लो ही हम ऊपर आएंगे। नेक्स्ट हमारा जो सेशन होगा उसमें हम टाइम ऐड कर सकते हैं, स्लो जाएंगे एंड स्लो जाएंगे, स्लो वापस आएंगे। जो हमने पहले 2 सेकंड में अपना एक रैप खत्म करा, वो अब हम 3 सेकंड में, 3.5 सेकंड में, 4 सेकंड में हम एक रैप अपना खत्म कर सकते हैं। उसमें मतलब मल्टीपल आप रैप्स कर सकते हो सेट वाइज अपना देखते। तो ये सब सिनेरियो है आप जिसमें progressive overload as an count कर सकते हो। अब progressive overload आपको कितने टाइम में करना चाहिए, ठीक है। अभी मैं बिगिनर की बात कर रहा था, अब इसमें हम 3 सिनेरियो की बात करेंगे। बिगिनर, ठीक है, बीच में रख देते हैं इंटरमीडिएट एंड लास्ट में रख देते हैं आपका एडवांस लिफ्टर, ठीक है। इसमें मैं पावर लिफ्टर की बात करूंगा, या फिर आप वेट लिफ्टिंग की बात कर सकते हो, या फिर आपका जो भी गेम है उस हिसाब से आप अपने आप को उस सिनेरियो में डाल सकते हो। सपोज आपने अगर लाइफ में पहली बार कोई मूवमेंट स्टार्ट करी है तो बिगिनर अपना वीकली बेसिस पे अपनी progressive overload ऐड कर सकता है। वो कैसे कर सकते हैं, जैसे मैंने अभी बताया, इंटेंसिटी, रैप, टाइम, सेट, या फिर ड्यूरिंग रैप के जो आपका टाइम होता है उसमें भी फेरबदल कर सकते हो। ऐसे बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। मैंने 4-5 दे दिया, बट आपको रफली समझ आ जाएगा कि आपको करना क्या है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अब मैं बिगिनर की बात कर रहा हूँ। बिगिनर बंदा रहता है, सपोज आपने आज से जिम स्टार्ट करी, 1 से 1.5 साल आपकी जो इनिशियल स्टेज होती है आपका शरीर पीक पे काम कर रहा होता है, ठीक है। आप वहां पे जल्दी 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 अपनी progressive overload डाल सकते हो वीकली बेसिस पे, ठीक है। कई बार वीकली बेसिस पे डाल सकते हो, कई बार डे बेसिस पे डाल सकते हो। मैंने आज बेंच मारी है 20 किलो, तो कल हो सकता है मैं 2.5 मार दूं, मतलब 22.5 की मैं बेंच मार दूं, क्योंकि हमारा शरीर इनिशियल स्टेज में बहुत अच्छा रिस्पॉन्ड कर रहा होता है, ठीक है। ये हमारा 1.5 से 2 साल चल सकता है मैक्स। <clears throat> अब इंटरमीडिएट की बात करें, मतलब यहाँ पे आप डे से वीकली बेसिस पे आप अपना काउंट कर सकते हो, आप अपना प्रोग्रेशन ओवरलोड दे सकते हो। बट अगर आप इंटरमीडिएट की बात करो तो उसमें आप क्या करोगे कि आपका वीकली से लेके मंथली बेसिस पे आप अपना progressive overload डाल सकते हो। और वो जो इंटरमीडिएट का जो टाइम है वो आपका 1.5 से 2 साल से लेके 5 से 6 साल तक चलता है, अगर आप कंटिन्यूस training कर रहे हो तो। 5 से 6 साल तक आपका कुछ ऐसे ही चलता रहेगा। आप वीकली, मतलब वीकली से लेके मंथली बेसिस पे, मतलब इसमें मंथ कितने भी हो सकते हैं, 2 मंथ, 4 मंथ, 6 मंथ, 8, 10, 12, ठीक है, कितने भी बेसिस पे ये आपका हो सकता है, क्योंकि अब आपकी बॉडी अडेप्टेशन रीच कर रही है, ठीक है, बेसिक पे नहीं है, बेसिक पे पीक करेगा, फिर यहाँ से हमारा बार ग्राफ थोड़ा सा स्लो हो जाएगा। इनिशियल स्टेज पे आप एकदम से गए ऊपर, फिर जैसे आप इंटरमीडिएट पे जाओगे आपका शरीर थोड़ा अडेप्टिव नेचर में जाएगा, तो वहां पे आप लिमिट चेक करने लग जाओगे, ठीक है, तो वहां पे आपका बार ग्राफ ऊपर नीचे ऊपर नीचे जाएगा। तो आप वीकली से मंथली बेसिस पे आप अपना progressive overload दे सकते हो। सेम वही सिनेरियो रहेगा, रैप, सेट, टाइम और वगैरह जो भी मैंने जस्ट बताया था अभी। अब आपका तीसरा सिनेरियो कर लेते हैं एडवांस लिफ्टर का, वो 6 से ज्यादा और फिर रेस्ट ऑफ the life आपका यही चलेगा। अब इसमें क्या कर सकते हो, आप मंथली से लेके ईयरली में आप अपना progressive overload डाल सकते हो। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि फॉर एग्जांपल एक एडवांस लिफ्टर है, आपने किसी भी एडवांस लिफ्टर से आप अगर पूछोगे कि आपने इतना टाइम क्यों लग रहा है आपको अपना प्रोग्रेशन देने में, क्योंकि उसका शरीर ऑलरेडी पीक पे है। पीक लिमिट को पुश करना थोड़ा मुश्किल होता है कंपेरेटिव टू बेसिक से, ठीक है। आप अगर, मैं यहाँ पे अनहेंस्ड बंदे की बात नहीं कर रहा जो एनाबॉलिक या फिर किसी चीज पे है, हालांकि उनका भी टाइम इसी तरह से चलेगा, बट हो सकता है वो कुछ सब्सटेंस यूज करके आपसे थोड़ा आगे निकल जाए, बट मैं नेचुरल की बात कर रहा हूँ, तो नेचुरली हम ये सब कर सकते हैं, हम अभी अनहेंस्ड बंदे की बात नहीं कर रहे हैं। अगर आपको कोई बंदा ऐसा दिख रहा है कि वीकली बेसिस पे 10 किलो, 20 किलो या इवन 5 किलो अगर बढ़ा रहा है, तो हो सकता है वो अभी बेसिक पे हो या फिर इंटरमीडिएट पे हो या फिर वो अनहेंस्ड हो, ठीक है। अगर कोई लिफ्टर किसी ने 8 से 10 साल एक पर्टिकुलर लिफ्ट में निकाल दिए हैं, उसके बावजूद उसका ये सिनेरियो चल रहा है, तो इसमें हम अनहेंस्ड भी बात कर सकते हैं, उसका अनहेंस्ड हो रहा है वो, मतलब बहुत ज्यादा एनाबॉलिक पे शिफ्ट हो रहा है, या फिर उसको मतलब अपना प्रोग्राम का नहीं पता, वो बंदा इंजर्ड बहुत ज्यादा होगा, मतलब थ्रू the roof अगर आप अपने आप को पुश कर रहे हो, आपकी बैक में पेन, नी में पेन, दुनिया भर की इंजरी है, आपको वो हो जाएगी, फिर वो एक इंजरी आपको दोबारा डिप पे लेके आ जाएगी, 1 से 1.5 साल, 2 साल, या फिर कई बार महीने भर का, कई बार एक एथलीट अपना पूरा गेम छोड़ देता है, तो वो सब की बाहर की बात है, वो सब बात नहीं कर रहे अभी, ठीक है। अगर आप नेचुरली हो तो आपको पुश करने में फिर मतलब आपका जब प्रोग्रेशन होगा एडवांस में, आपका मंथली से लेके ईयरली तक टाइम लग सकता है, इवन 2.5 किलो ऐड करने में, क्योंकि आपका शरीर ऑलरेडी बहुत पीक पे है। लेकिन आप अगर शुरू से एंड तक आप अपने आप को देखोगे, आपका बार ग्राफ अभी मैं अगर जैसे मैं बोल रहा हूँ, अगर आप समझ पा रहे हो, बार ग्राफ एकदम से ऊपर नहीं गया है आपका, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपने आज आप अगर 5 किलो की बाइसेप्स कर्ल मार रहे हो, ऐसा नहीं है कि आप 5 साल बाद आप 1000 किलो की बाइसेप्स कर्ल करोगे, है ना। तो उसमें डेफिनेटली वेट ऐड होगा, आपका मसल माइंड कनेक्शन बिल्डअप होगा, आपके रैप थोड़े स्पीड वाइज जल्दी आ सकते हैं, लेट आ सकते हैं। मतलब आपने एक रैप करा फॉर एग्जांपल, आपका जैसे जैसे वेट बढ़ता चला जाता है आपकी वेलोसिटी कम हो जाती है, मतलब स्पीड कम हो रही है आपके रैप की। 5 किलो के रैप आप जल्दी जल्दी मार दोगे, वहीं आप 10 किलो के थोड़ा सा जान लगानी पड़ेगी, 15 किलो का थोड़ा और स्लो हो जाएगा, 20 किलो का थोड़ा और स्लो हो जाएगा। अब उसमें यहाँ पे आ जाती है आपकी ईगो लिफ्टिंग के बाद। आप अगर अननेसेसरली अपनी मूवमेंट को स्पीड अप करने के लिए या फिर जबरदस्ती रैप लगाने के लिए आप बाकी मसल की इन्वॉल्वमेंट कर रहे हो। फॉर एग्जाम्पल आप अगर बाइसेप्स कर्ल कर रहे हो, कुछ बंदे हैं होते हैं जैसे फॉर एग्जाम्पल आप ऐसे झुके एंड झुक के आप ऊपर की तरफ लेके आ रहे हो, इसमें आपकी बैक, ग्लूट, हैमस्ट्रिंग बाकी मसल भी इन्वॉल्व हो जाएंगे आपकी बाइसेप्स कर्ल में जाके तब की सॉरी, जबकि आपका जो मेन गोल है आपका बाइसेप्स ट्रेन करना है, ना कि आपके बैक, ग्लूट वगैरह, हैमस्ट्रिंग वगैरह ट्रेन करना। तो यहाँ पे हम काउंट कर सकते हैं एज एन ईगो लिफ्ट, ठीक है। अगर ईगो लिफ्ट से, इसलिए बोलते हैं ईगो लिफ्ट से इंजरी ज्यादा होती है, बट लिमिट पुश में आपको थोड़ा सा अदर मसल का इन्वॉल्वमेंट भी चाहिए होता है, उसे हम ईगो लिफ्ट में कंसिडर नहीं करेंगे। अगर आप थोड़ा ध्यान यहीं रखोगे तो समझ सकते हो ईगो लिफ्ट और कंसिडरेबल लिफ्ट क्या होती है। जब बंदा अपना लिमिट पुश कर रहा होता है उस टाइम पे बाकी मसल की इन्वॉल्वमेंट भी बढ़ेगी, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना प्रोग्रेशन आप ऐड कर सकते हो। I hope ये वीडियो आपके लिए थोड़ी इन्फॉर्मेटिव हो। कहीं भी डाउट हो तो नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में डालना कि आपको यहाँ पे डाउट हो रहा है, तो वहां पे मैं दोबारा इसका पार्ट 2 बना दूंगा। बट मोटा मोटा मैंने आपको समझा दिया है, I hope आपको समझ आया होगा। बहुत ज़्यादा एडिटिंग नहीं हुई है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, मुझे आती भी नहीं है इतनी ज़्यादा एडिटिंग। बट हाँ, आपका पर्पस जो था ये वीडियो देखने का, I hope वो कहीं ना कहीं सोल्व हुआ हो। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, बाय।